तो MPPSC 3 जो 2023 का 17 दिसम्बर को होना था वो निशित हो चुका किसी प्रकार के ब्रह्म में न रहे और अपने तयारी को मजबूत रखे और इसा में क्यों कहे रहा हूं क्यूंकि हाली में आज देख पा रहे होंगे 29 दिसम्बर ने 29 नवंबर को आपका एक नोटिफिशन आया य लेकिन आपको देखना है कि सायक कुल सची हुआ था जो 16 दिसम्बर को आपका इंटर्विव था ठीक है उस इंटर्विव को इस्तगित कर दिया गया यह आजी का आयोग का विज्ञापती है देख पारे होंगे तो यह जानकरिया दी गई है आयोग ने कि आदेस अनुका अ इस्तगित किया जाता है कि नविन तीथी आवदेकों को यथा सिग्र अवगत कराई जाएगी तो इससे एक बात तो कंफर्म हो गई है कि 16 दिसम्बर को हमारा इंटर्विव था 17 को हमारी प्री है ठीक है 26 दिसम्बर से मेंस शुरू है तो एक तो आपकी मिया पर इस्तगित हो गई है अब बच क्या रहा है 17 दिसम्बर और 26 तो देखो 17 दिसम्बर की प्री होना कंफर्म है अब इसके बाद हमको लग रहा है कि 17 दिसम्बर की प्री आपकी कंफर्म होगी उसको आगे नहीं बढ़ाय जाएगा अगर बढ़ाय जाएगा तो साइथ 26 दिसम्बर को तो उनको तयारी करते रहना चीए कुछ हो या ना हो आगे बड़े या बड़े बड़ेगी तो क्या होगा आपका रिजल्ट आपका खुदी प्री नहीं निकलेगा क्यों क्यों एक दो नंबर से आप इन फाल्तु चीजों में रह जाते हो तो इसलिए आपको क्या है कि अपने नोटिविस्टन के बाद तो नहीं लग रहा है कि अब आयोक 17 दिसंबर की फिरी को आगे बढ़ाएगा या उसका कोई एसी अनुसंसा है या मनसा है कि वो 17 दिसंबर की फिरी को आगे बढ़ाएगा ठीक है तो यह नवंबर कही था आपका आज का तो इसके रिलेटेट कुछ भी जानकारी आती है तो हम आपको इस यूटूब चैनल के माध्यम से बता देंगी तो इसलिए आप सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ठीक है तो मिलते हैं आपको नेस्ट वाली जानकारी में लेकर कुछ आता है तो 17 दिसंबर या 26 दिसंबर स लेकर तो इस वीडियो में मिलते हैं